दोस्तो हरी पे आज की आज हम लोग बहुत ही रेसी सब्जी बनाएंगे वो भी कम से कम सामान में ना ज़्यादा तेल मसाला यूज करेंगे और बहुत ही जल्दी भी बनकर ये तयार होगी तो जब भी आप कभी जल्दी में हों और घर को यानि आपके परिवार को पूरा खा लगा करके चार चार रोडियां खाते चले जाएंगे तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनेगी ये सब्जी तो बढ़िया हरा प्याज ये तो मेरा आ बाजार से भी ला सकते हैं मैंने गार्डन से तोड़ा हुआ है तो हम सिर्फ हरा वाला हिस्सा ले रहे हैं अगर आप दूसरी तरब इसे कड़ाई या पैन में बनाएंगे गैस पे चड़ा लिया है इसमें एक बड़ा चमज हमने सरसों का तेल ढाला हुआ है तेल को अच्छी तरीके से हमें गरम करना है दोस्तों तेल अच्छी से जब गरम हो जाए तो इसमें थोड़ी सी हींग डाल इसके बाद इसमें तीन चार लेशन की कलियां बारी काट करके डाल दी है अगर आपको लेशन पसंद नहीं है तो आप यहां पर बिना लेशन के सिर्फ जीरे से भी सबजी को बना सकते हैं यह उतनी ही स्वाधिष्ट्र सबजी बनकर त्यार होगी तो लेशन में हमारा पग यह बन कर भी तयार हो जाती है तीन मिनट के अंदर ही तीन पूरे प्रोसेस में आपको 5 मृट से ज़ाधा नहीं लगेगा अब हमें इन आलों दो को टेल ऐने साथ में हल्दी के साथ में एक्झे से हम थोड़ा से प्राइ कर लेंगे यानि riches कर लेंगे जिसे की जो तेल में है ना आलू अच्छे से भोन जाए तो हो सकता है थोड़ा थोड़ा आलू नीचे लग जाए क्योंकि ये जो पैन है नॉन स्टिक नहीं है अगर आप नॉन स्टिक में बनाएंगे तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी आलू हलके हलके हाथों से हम नीचे स्क्राइच करते रहेंगे जिसे की आलू जादा ना लग जाए क्योंकि उससे फिर सारे आलू जलने लगेंगे जो टुकड़े बड़े हैं उन्हें चम्चे से या फिर कल्ची की साहता से रफली ही तोड़ दीजिए बहुत ज़दा बड़े बड के साथ से डाली टेस्ट करके और मिर्च भी जितना आप तीखा अगर चटपटा खाना पसंद करते हैं तो मिर्च जादा डालिए बिल्कुल थोड़ा सा मेने बाद में गरह मसाला डाला हुआ है एक चौथाई चम्मत से भी कम बस इसके तुरन बादी जो हरी प्याज थी हम कैस की आज को लो टू मीडियम करते हुए अब हम इसे अच्छ से मिक्स करना है हरी प्याज को तो बागी की जो बच्ची हुई प्याज है उसे भी में डाल लेती हूँ बहुत ही दोस्तों ये सबजी हेल्दी होती है जो नॉर्मल हमारा प्याज होता है घर पे जिसे हम असानी से मिल भी जाता है देखिए प्याज जो है कितना पक करके कम हो गई है और हमने इसे बहुत जादा भारीक नहीं काटाता है इसलिए काफी अच्छ से दिख भी रही है इसे हम तब तक पका लेंगे जब तक जो प्याज है यानि हरा प्याज है वो थोड़ा पक नहीं जाता है तो बस दो मिनिट में आप चाहे तो इसे दो मिनिट के लिए धीमियाज पर कवर भी कर सकते हैं डगकन से थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाल लीजिएगा और बिल्कुल थोड़ा सा धन्या पाउडर बस यहाँ पर हमने बेसिक मसाले यूज किये हैं आमचूर पाउडर बहुत थोड़ा सा डाला है लेकिन यह स्वात को बढ़ा देता है इसलिए डालन गरम मसाला यही डाले जाले हैं और कोई जादा मसाले नहीं डाले हैं और सारे मसाले बहुत ही थोड़ी-थोड़ी पॉंटिटी में डालने हैं अब आलू और प्याज थोड़ा सा आप देख पार हैं कि लटपटी हो गई है तो हमें यहीं चाहिए प्याज के पकने तक क्योंकि हरी प्याज में पानी बहुत होता है तो तो थोड़ा रिलीज करती है तो इस बात आपको देहाओ रुखना है थोड़ा बरावर इसे चलाते रहना है फिर यह नीचे लग सकती है जैसे ही प्याज हमारी पक जाएगी दोस्तों तो हमाई सब्जी तयार हो जाएगी पानी इसमें बिल्कुल मट डालिएगा तो सब्जी हमारी बनकर तयार है मैं आपको सर्व करके दिखा देती हूँ बहुत ही टेस्टी लगती है आपने देखा कितने कम तेल और मसाले में हमने सब्जी बनाई है दोस्तों एक बाज जरूर आप भी ट्राई कीजिएगा अभी सर्दी का यह मुसम चल रहा है और बहुत ही आसानी से हरी प्याज जो है अविलबल होती है अगर आपने भी अपने गарडन में प्याज विएरा लगा रखी है तो आप उसका हरा वाला हिस्सा तो और सकते हैं और इसी तरह से जब चाहे तब सब्जी बना सकते हैं नास्टे वग्यरा के लिए भी आप नास्टे में बारठा सब्जी बना सकते हैं तो लीजे तयार है आपकी सब्जी मुझे उम्मीद है आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी दोस्तों तो वीडियो को एक लाइक दे दीजेगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा और बाकी दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजेगा